हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे Parasympathomimetics या कोलिनर्जिक के बारे में। जैसा कि हम आपको बता दें कि Parasympathomimetics या कोलिनर्जिक के बारे में यदि बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है तो हमें इसके बारे में कितना लिखें कि हमें फुल मार्क मिल जाए। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि सबसे पहले हमें पैरासिम्पैथोमिमेटिक या कोलिनर्जिक की डिफिनीशन देनी चाहिए और सेकंड नंबर पे हमें इसका क्लासिफिकेशन करना चाहिए और थर्ड नंबर पे हमें इसके फार्माकोलॉजिकल एक्शन के बारे में लिखना चाहिए और फोर्थ नंबर पे फार्माकोकाइनेटिक्स और फिफ्थ नंबर पे थेराप्यूटिक यूज, सिक्स नंबर पे एडवर्स इफेक्ट, सेवन नंबर पे कंट्रा इंडिकेशन, एट नंबर पे ड्रग इंटरेक्शन और नाइन नंबर पे मार्केट प्रिपरेशन लिखना चाहिए, जिससे हमें फुल मार्क मिल सके। तो आज हम इस टॉपिक में केवल इसके डिफिनीशन और क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम डिस्क्राइब करते हैं कोलिनर्जिक के बारे में। These are the drugs वे दवाएं that produce the action similar to that of parasympathetic stimulation, जो पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन अर्थात उत्तेजना के समान एक्शन का उत्पादन करती है। इन अदर वर्ड, दूसरे शब्दों में, they mimic the parasympathetic stimulation, वे जो हैं पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन अर्थात उत्तेजना का नकल करती हैं। अब हम बात करेंगे इसके क्लासिफिकेशन के बारे में। क्लासिफिकेशन मीन्स वर्गीकरण। तो फर्स्ट ग्रुप है इसमें choline ester. Choline ester group के अंतर्गत आने वाले ड्रग का साल्ट नेम एग्जाम्पल अर्थात उदाहरण जैसे एसिटाइल कोलिन, कार्बाकोल, मेथाकोलिन, बेथेनिकोल। अर्थात कोलिन एस्टर ग्रुप के अंतर्गत आने वाले ड्रग का salt name acetylcholine, carbachol, methacholine, bethanechol है। सेकंड ग्रुप है हमारा नेचुरल एल्केलाइड। नेचुरल एल्केलाइड के अंतर्गत आने वाले ड्रग के साल्ट नेम मस्क्रीनिक, एरिकोलिन, पिलोकार्पिन। और थर्ड है synthetic alkaloid. Synthetic alkaloid group के अंतर्गत आने वाले ड्रग एरिक्लिडाइन एंड ऑक्सोट्रेमोरिन है। किसी किसी बुक में क्या है, इसे फोर भागों में डिवाइड किया गया है और किसी किसी में से केवल तीन स्टेप में किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं चौथे स्टेप के बारे में भी।
अब फोर्थ है एंटीकोलिन स्ट्रेज। एंटीकोलिन स्ट्रेज के अंतर्गत दे में भी वे हो सकते हैं नेचुरल, सिंथेटिक या इरिवर्सिबल हो सकते हैं। नेचुरल के अंतर्गत आने वाले ड्रग एग्जाम्पल जैसे फाइसोस्टिग्माइन और सिंथेटिक सिंथेटिक ग्रुप के अंतर्गत आने वाले ड्रग के साल्ट नेम एग्जाम्पल अर्थात उदाहरण नियोस्टिग्माइन, एड्रोफोनियम, डेमाक्रियम, बेंजोक्यूनोन, टेट्राहाइड्रोमाइनाक्रीन, पायरिडोस्टिग्माइन, डोनोपेजिल, रिवाविस्टिग्माइन और गैलेंटामाइन है। इसी प्रकार इरिवर्सिबल ग्रुप के अंतर्गत आने वाले ड्रग एग्जाम्पल अर्थात उदाहरण जैसे डाई आइसोप्रोपाइल फ्लूरोफॉस्फेट या इसे हम डीईपी भी कहते हैं। डीईपी मीन्स होता है डाई आइसोप्रोपाइल फ्लूरोफॉस्फेट। अगला है carbyl echothiophate soman, serine, parathion, malathion, guthion, malaoxon, paraoxon और इथियोफॉस्फेट आते हैं। All the irreversible anticholinesterase are organophosphorus compound. सभी इरिवर्सिबल अर्थात अपरिवर्तनीय एंटीकोलिन एस्टरेज ऑर्गेनोफॉस्फोरस यौगिक हैं and are used chiefly as insecticide, pesticide और केमिकल वारफेरिन एजेंट। और चीफली अर्थात मुख्य रूप से इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड या रासायनिक यानी केमिकल वारफेरिन एजेंट के रूप में उपयोग किए जाते हैं। तो दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए।